A S I की रिपोर्ट में दावा, ज्ञानवापी में हिंदू मंदिर था, विष्णु गणेश की मूर्ति मिलने का जिक्र, औरंगजेब के काल में तोड़ने के साक्ष्य।
नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अंजना और आप देख रहे हैं द khabardar news. तो चलिए बढ़ते हैं आज की बड़ी खबर की ओर।
ज्ञानवापी के ASI सर्वे की रिपोर्ट गुरुवार देर रात सार्वजनिक हो गई। इस रिपोर्ट के मुताबिक परिसर के अंदर भगवान विष्णु, गणेश और शिवलिंग की मूर्ति मिली है। पूरे परिसर को मंदिर के स्ट्रक्चर पर खड़ा बताते हुए चौंतीस साक्ष्य का जिक्र किया गया है। मस्जिद परिसर के अंदर महामुक्ति मंडप नाम एक शिलापट भी मिला है। ASI ने रिपोर्ट में लिखा कि ज्ञानवापी में एक बड़ा हिंदू मंदिर मौजूद था। सत्रहवीं शताब्दी में जब औरंगजेब का शासन था, उस वक्त ज्ञानवापी स्ट्रक्चर को तोड़ा गया, कुछ हिस्सों को मॉडिफाई किया गया, मूल रूप को प्लास्टर और चूने से छिपाया गया। आठ सौ उनतालीस पेज की रिपोर्ट में ASI ने परिसर के प्रमुख स्थानों का जिक्र किया। ज्ञानवापी की दीवारों, शिलापटों पर चार भाषाओं का जिक्र मिला है। इसमें देवनागरी, कन्नड़, तेलुगु और ग्रंथ भाषाएं हैं। इसके अलावा भगवान शिव के तीन नाम भी मिले हैं। ये जनार्दन, रुद्र और ओमेश्वर हैं। सारे पिलर पहले मंदिर के थे, जिन्हें मॉडिफाई कर दोबारा इस्तेमाल किया गया। पशु पक्षियों की आकृतियां और धार्मिक नक्काशी। परिसर के मौजूदा स्ट्रक्चर में सजाए गए मेहराबों के निचले सिरों पर उकेरी गई जानवरों की आकृतियां विकृत कर दी गई हैं। गुंबद के अंदरूनी हिस्से को ज्यामितीय डिजाइन से सजाया गया है। मंदिर के केंद्रीय कक्ष का मुख्य प्रवेश द्वार पश्चिम से था। इस द्वार को जानवरों और पक्षियों की नक्काशी और एक सजावटी तोरण से सजाया था। पश्चिमी दीवार को मंदिर का हिस्सा बताया। रिपोर्ट में बताया कि कन्ना रथा, प्रतिरथा और नागर शैली में बनी पश्चिमी दीवार के अध्ययन से पता चलता है कि ये हिंदू मंदिर का हिस्सा है। दीवार के नीचे एक हजार साल पुराने अवशेष मिले हैं। यही नहीं, परिसर में एक शिलालेख का टूटा हिस्सा मिला है, जिसका मूल पत्थर ASI म्यूजियम में है। ये शिलालेख उन्नीस सौ छियासठ का है। इस पर महामुक्ति मंडप लिखा है। औरंगजेब शासन सत्रह सौ बानवे से तिरानवे के दौरान स्थल का मूल तत्व क्षतिग्रस्त किया गया। खंबे पर दीप स्थल और घंटियों की आकृतियां। रिपोर्ट में ASI ने बताया कि परिसर के सारे खंबे सोलह सौ उनहत्तर यानी सत्रहवीं शताब्दी से पहले के हैं। ये मंदिर के प्रतीत होते हैं। इसमें हिंदुओं के प्रतीक चिन्ह बने हैं। ज्ञानवापी की पश्चिमी दीवार पुराने मंदिर के पत्थरों से बनी है। इस दीवार से जुड़े केंद्रीय कक्ष में बदलाव नहीं हुआ, यानी अपरिवर्तित है, जबकि बाहर के दो कक्षों को मॉडिफाई किया गया। ज्ञानवापी चबूतरे के पूर्वी भाग में तहखाने को बनाते समय पुराने स्ट्रक्चर के खंभों का इस्तेमाल किया गया। एक खंभा ऐसा मिला है जिसे घंटियों से सजाया गया है। उसमें चारों तरफ दीपक रखने की जगह बनी है। हिंदू पक्ष बोला, रिपोर्ट में हमारा दावा साबित हुआ। ASI ने कहा कि ज्ञानवापी के तहखाना एस वन में दो मीटर चौड़ा कुआं है, इसे कवर किया गया है। मंदिर में एक बड़ा केंद्रीय कक्ष और उत्तर, दक्षिण, पूर्व और पश्चिम में एक कक्ष था। उत्तर की ओर तीन कक्ष के अवशेष हैं। दक्षिण और पश्चिम में कक्ष अभी मौजूद हैं, लेकिन पूर्व में कक्ष के अवशेष और इसके आगे के विस्तार का भौतिक रूप से पता नहीं लगाया जा सका। हिंदू पक्ष के अधिवक्ता सुभाष नंदन चतुर्वेदी ने बताया कि सर्वे रिपोर्ट से साफ हो गया कि आदि विश्वेश्वर का मंदिर तोड़कर मस्जिद बनाई गई है। अयोध्या की तरह बनारस में भी मंदिर को तोड़कर उसके पिलर और अवशेष पर मस्जिद बनाई गई। मुस्लिम पक्ष का बयान रिपोर्ट पढ़कर जवाब देंगे।
A S I survey report पर शुक्रवार को मुस्लिम पक्ष यानी अंजुमन इंतजामिया कमेटी ने सवाल खड़े किए। इंतजामिया कमेटी के संयुक्त सचिव एस एम यासीर ने कहा कि ये एक रिपोर्ट है, फैसला नहीं। आठ सौ उनतालीस पन्ने की रिपोर्ट के अध्ययन में समय लगेगा, एक्सपर्ट से राय ली जाएगी, फिर आगे विचार किया जाएगा। उन्होंने ये भी दावा किया कि ये मस्जिद आठ सौ चार बयालीस हिजरी के समय जौनपुर के एक रईस मुसलमान ने बनवाई थी। अकबर बादशाह से करीब एक सौ पचास साल पहले से मुसलमान यहाँ नमाज पढ़ रहे हैं। अदालत ने कहा था कि किसी तरह की क्षति पहुंचाए बगैर वैज्ञानिक तरीके से सर्वे कराया जाए। चौबीस जुलाई को ए एस आई टीम ने सील वजू खाने को छोड़कर संपूर्ण परिसर के सर्वे शुरू किया और लगभग चौरासी दिन चले सर्वे के बाद सीलबंद रिपोर्ट अदालत में दाखिल की। इससे पहले मामला हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट गया। चौबीस जुलाई का सर्वे स्थगित होकर दोबारा चार अगस्त दो हज़ार तेईस से सर्वे शुरू हुआ, जो दो नवंबर तक पूरा हो सका। अठारह दिसंबर दो हज़ार तेईस को सर्वे रिपोर्ट अदालत में दाखिल की गई थी। इसके बाद से ही हिंदू पक्ष रिपोर्ट सार्वजनिक करने की मांग कर रहा था।
अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।